साथ्यों देश के सामर्थव और समसाधनों का देश के विकास में सही इस्तिमाल हो यह हम सभी की जिम्मेदारी हैं। आज तमाम व्यवस्ताओं को एक्रुट करके देश की तांकत को बढ़ाया जा रहा है। एक भारत स्रेश्ट भारत को मजबूत किया जा रहा है। वन नेशन, वन मोबिलिटी कार की तरह ही बीते वर्षों में हमारी सरकार ने देश की व्यवस्ताओं का एकिकर्ण करने के लिए अनेक काम किये हैं। वन नेशन, वन फास्टेक्स ने देश भर के हाईवे पर ट्रेवल सीमलेस हुआ, अनावश्यक रोक टोक रुकी हैं, जाम से मुक्ती मिली हैं, देश का समय और देरी से होने वाला नुक्षान कम हुआ है। वन नेशन, वन टैक्स यानि जीएश्टी ने देश भर में टैक्स का जाम समाप्त हुआ है, डारेक्ट टैक्स से जुड़ी ववस्ता एक जैसी हुई है। वन नेशन, वन पावर ग्रीड इससे देश के हर हिस्से में परियाप्त और निरंतर बिजली की उपलबता सुनिस्चित हो रही है। बिजली का नुक्षान कम हुआ है। वन नेशन, वन गैस ग्रीड इससे समंदर से दूर देश के उन हिस्सों को सीमलेज गैस कनेक्टिविटी सुनिस्चित हो रही है। जहां गैस आधारी जीवन और अर्थववता पहले सपना हुआ करता था। वन नेशन, वन हेल्थ एंशूरंस स्कीम यानि आईश्मान भारत से देश के करोलो लोग एक राज्य में ही नहीं बलकि पूरे देश में कहीं भी इसका लाब ले रहे हैं। वन नेशन, वन राषनकार इससे भी एक स्थान से दूसरे स्थान जाने वाले नागरीकों को नया राषनकार बनाने के चक्करों से मुक्ति मिली हैं। एक राषनकार से पूरे देश में कहीं भी सस्थे राषन की सुविदा संभव हो पाए हैं। इसी तरह नए कुर्शी सुधारों और इनाम जैसी व्यवस्थाओं से वन नेशन वन एग्रिकल्चर मार्केट की दिशा में देश आगे बढ़ रहा है